जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल के लिए फिजिकल के बारे में। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि बहुत सारे कैंडिडेट की प्रॉब्लम है कि वो अपना फिजिकल कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं, जिनकी पाँच किलोमीटर की रनिंग नहीं लग पा रही है और महिला अभ्यर्थियों की 1.6 किलोमीटर की जो रनिंग है वो कंप्लीट नहीं हो पा रही है। तो ऐसे में आप सभी को बता दें कि यहाँ पे आप सभी के लिए SSC GD कांस्टेबल 2022-23 की भर्ती के लिए एक फिजिकल बैच स्टार्ट किया है, जिसमें नो सिलेक्शन नो फीस का भी प्रोसीजर है कि अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो कोई भी फीस आपकी नहीं होगी। पूरा प्रोसेस मैं आप सभी को यहाँ पे बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे आप सभी को मैं क्लियर कर दूं कि जो भी टॉप तरीके से आपको तैयारी कराई जा सकती है बेस्ट, जिसमें आपको हो सकता है कि और लोगों से ज़्यादा फीस लग सकती है और भी ज़्यादा चीज़ें लग सकती हैं, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल पहली बात तो आपके सिलेक्शन के चांसेस और कहीं से बहुत ज़्यादा होंगे। दूसरी बात, जहां पे आप रहेंगे, खाएंगे पिएंगे, वो एकदम आपको घर जैसा माहौल मिलेगा, जहां पे आपको एक परसेंट भी किसी भी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं होने वाली। यानी कि आप 10 दिन रुकें, 15 दिन रुकें, 20 दिन या महीने, जितने टाइम आप वहां पे स्टे करेंगे आपको हर एक चीज़ वहां पे मिल जाएगी, पूरी फैसिलिटीज आपको दी जाएंगी, जिससे कि आपको कोई असुविधा ना हो और आपको कोई दिक्कत ना हो, जिससे कि आप बिना टेंशन के अपने फिजिकल की तैयारी कर पाएं। तो अब देखिए ये जो अपना फिजिकल बैच है वो आप सभी को बता दें कि ये स्टार्ट हो चुका है और आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और डायरेक्टली अगर आप चाहें तो डायरेक्टली आप आ सकते हैं। अब आपको आना कहाँ है वो भी आप सभी को अभी मैं बता दूंगा। इससे पहले यहाँ पे मैं बता दूं कि यहाँ पे नो सिलेक्शन नो फीस का प्रोसीजर है, यानी कि दो टाइप के यहाँ पे बैच चलाए जा रहे हैं। दोनों टाइप की अगर मैं बैच की बात करूं तो देखिए पहला जो आपका बैच रहेगा वो जो बैच रहेगा एक रहेगा आपका नॉन गारंटी बैच, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये रहता है कि हमें गारंटी बैच में जाना है और बहुत सारे बच्चों को रहता है कि हमें गारंटी से कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे आप सभी को आपके ऊपर ही डिपेंड करेगा कि आप गारंटी बैच में जाना चाहते हैं या नॉन गारंटी बैच में जाना चाहते हैं। तो दोनों टाइप के यहाँ पे बैच हैं, क्योंकि अगर आप गारंटी बैच में जाते हैं तो आपकी जो फीस होगी वो रिफंड हो जाएगी अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है, और नॉन गारंटी बैच में यह है कि आपकी फीस आपको वापस नहीं होगी, आपको तैयारी अच्छे से करवाई जाएगी, दोनों कैंडिडेट को ही अच्छे से तैयारी होगी, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा कैंडिडेट को सिलेक्शन दिलवाना ही अपना एकमात्र लक्ष्य है। तो देखिए नॉन गारंटी में बहुत सारे बच्चों का यहाँ पे सबसे मेन जो डाउट आता है वो आता है फीस का। तो फीस के लिए आप सभी को मैं क्लियर कर देता हूं कि यहाँ पे कितनी आपकी फीस जाएगी, कितनी आपकी फीस रहेगी और कितनी रिफंड हो जाएगी क्या। जैसे कि मैंने पहले ही आप सभी को बोल दिया कि यहाँ पे फीस आपकी और से ज्यादा हो सकती है, लेकिन किसी भी चीज में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, क्योंकि हमें कैसे भी करके आपकी रनिंग करवानी है और रनिंग के लिए बहुत सारे संसाधनों की जरूरत पड़ेगी। तो उन सभी संसाधनों के लिए यहाँ पे फीस आपकी थोड़ी सी ज्यादा हो सकती है, लेकिन आपको यहाँ पे सक्सेस भी मिलेगी, क्योंकि इस बार आप सभी जानते हैं कि इस बार का पूरा जो खेल डिपेंड करेगा इस बार सिलेक्शन का, वो डिपेंड करेगा फिजिकल में, क्योंकि पिछली बार भी आप जानते हैं कि केवल बत्तीस दशमलव पांच छह प्रतिशत ही बच्चे पास हो पाए थे।
अगर आप चाहते हैं कि इन आप बत्तीस दशमलव पाँच छह प्रतिशत बच्चों में आपकी भी गिनती हो तो आपको अपने फिजिकल की तैयारी अच्छे से करनी पड़ेगी। अगर आपको लगता है कि आप घर पे रह के इसकी तैयारी कर सकते हैं और क्वालिफाई कर सकते हैं तो वेल एंड गुड। और अगर आपको एक परसेंट भी डाउट है कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं फिजिकल में फेल हो जाऊं, तो आपके पास one of the best option है कि आप कोई भी अकेडमी ज्वाइन कर लें। अगर आप चाहें तो हमारी कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं किसी और की जो भी आपको बेस्ट लगती है आप वहां चले जाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको किसी भी तरीके से फिजिकल क्वालिफाई करना है। तो जैसा कि मैंने कहा कि फीस के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए नॉन गारंटी बैच में अगर आप जाते हैं तो नॉन गारंटी बैच के लिए जो आपकी फीस रहेगी वो बारह हजार रुपये आपकी फीस रहेगी, जिसमें आपका रहना, खाना, आपकी फिजिकल की जो भी चीजें हैं वो सारी चीजें इसमें इंक्लूडेड हैं। इसके अलावा आपको अलग से कोई भी अमाउंट पे नहीं करना है, यानी कि हॉस्टल, मैस जो भी चीज रहेंगी वो सभी इसमें इंक्लूड रहेंगी। और ये आपके पूरे फिजिकल टाइम तक का रहेगा, यानी कि इस बार आपकी 2022-23 की जो भर्ती है इसका फिजिकल जब तक आप चलेगा, जैसे कि एक या डेढ़ महीने भी अगर लगता है तो उसके लिए भी आपको जैसे टाइम मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे जैसे कि एक महीने तक हमने मैक्सिमम रखा है कि एक महीना मैक्सिमम यहाँ पे आपका हम इसमें कवर करेंगे, क्योंकि इतना ही कवर हो सकता है। इनकेस अगर आपका स्टे एक महीने से ज्यादा चला जाता है, वन मंथ से ज्यादा, तो आपको आपकी हॉस्टल और आपकी जो मैस की फीस होगी जो कि आपकी पांच हजार रुपए पर मंथ है, जिसमें आपका हॉस्टल में रहना, खाना पीना ये सारी चीजें होंगी, वो आपको अलग से पे करनी पड़ेंगी अगर आपका एक महीने से ज्यादा जाता है। तो ये तो यहाँ पे बात हो गई आपकी नॉन गारंटी बैच की। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आप गारंटी बैच में जाएं तो देखिए गारंटी बैच की जो फीस रहेगी पूरे एक महीने के लिए आपकी जो फीस रहेगी वो रहेगी बीस हजार रुपए, जिसमें रहना, खाना पीना सारी चीजें आपकी कवर हो जाएंगी। इसमें क्या रहेगा कि अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है, यानी कि अगर आपकी दौड़ नहीं हो पाती, आप फिजिकल में फेल हो जाते हैं, क्योंकि हमारा काम है आपकी दौड़ कंप्लीट करवाना, और किसी भी रीजन से अगर आपका यहाँ पे रनिंग कंप्लीट नहीं हो पाती है, यानी कि दौड़ में आपका सिलेक्शन नहीं हो पाता है, तो इसके लिए आपकी फीस यहाँ पे रिफंड हो जाएगी। अब फीस कितनी रिफंड होगी वो भी मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ कि केवल जो आपकी जो यहाँ पे फीस डिडक्ट होगी वो केवल मैथ्स की फीस डिडक्ट होगी। मैथ्स और हॉस्टल, मैथ्स और हॉस्टल की जो फीस है वो है पांच हजार रुपए, यानी कि बीस हजार रुपए में से केवल आपके खाने पीने और रहने के ही पैसे डिडक्ट होंगे, बाकी का कोई भी फिजिकल फीस या कोई भी अमाउंट बाकी का आपसे नहीं लिया जाएगा। क्लियर आपके पंद्रह हजार रुपए यहाँ पे डायरेक्टली आपको रिफंड हो जाएंगे। यानी कि अब आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि आपको गारंटी बैच में जाना है या नॉन गारंटी बैच में जाना है। दोनों बच्चों की तैयारी ही एक तरीके से करवाई जाएगी, बस ये गारंटी बैच उन बच्चों के लिए है जिन्हें संदेह रहता है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि भाई क्या गारंटी आप फिजिकल पास करवा दोगे, तो गारंटी ये है कि पूरी गारंटी है कि अगर आपका फिजिकल नहीं निकलता है तो आपके रहने खाने एक महीने के पैसे जाएंगे, बाकी का कुछ भी नहीं है। और ये जो प्रोग्राम है डे वन से, ठीक है, डे वन से डे थर्टी तक है, ठीक है, यानी कि जो फीस है फिजिकल वगैरह की, जिसमें ये जो फीस वगैरह है वो कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं होगी। अगर मान के चलो कि आपको 30 दिन से ज्यादा रुकना पड़ गया, 45 दिन, 60 दिन, यानी 30 दिन से अगर आप ऊपर जाएंगे, एक महीने से अगर आप ऊपर जाएंगे, तो फिर आपको क्या रहेगा कि पांच हजार रुपये आपको मैस की और हॉस्टल की फीस पे करनी है, बाकी की कोई भी फीस पे नहीं करनी है। इसके अलावा दूसरी चीज मैं आप सभी को बता दूं कि हमारी एक और अकेडमी अभी तैयार हो रही है, वो पूरी तरह से तैयार नहीं हुई है। जैसे वो कंप्लीट हो जाएगी तो दूसरी जगह एक और अकेडमी स्टार्ट हो जाएगी, बहुत ही बड़ी अकेडमी रहेगी। और उसमें क्या रहेगा कि अगर आप फ्यूचर में अगर आप फ्यूचर में चाहते हैं अगर आप ज्वाइन करना, तो आपके लिए कोई भी फीस नहीं रहेगी, ठीक है। ज्वाइनिंग जो आपके लिए रहेगी वो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी, यानी कि जो बच्चा एक बार आ चुका है वो भविष्य में कभी भी आए उसके लिए वो सारी चीजें फ्री रहेंगी। केवल उस बच्चे को जो मैथ्स का, सॉरी, बच्चे को मैथ्स प्लस हॉस्टल ये ही पे करना है, जितने महीने रहेगा, जब तक रहेगा, जब तक के उसे पे करने हैं। बाकी का उसे जो फिजिकल की फीस रहेगी, जो रजिस्ट्रेशन फीस रहेगी, ऐसी कोई भी फीस पे नहीं करनी है। यानी कि जो भी चीजें होंगी, जो भी सुविधाएं होंगी, वो उसे फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएंगी, केवल उसे खाने और रहने के पैसे अपने देने पड़ेंगे। तो ये है पूरा प्रोसीजर। अब इसके अलावा बात आती है कि इसके लिए आना कहां पड़ेगा, कहां पे इसे ज्वाइन करना पड़ेगा, कैसे कांटेक्ट कर सकते हैं, वो सारी चीजें। देखो, आप कहीं से भी बिलोंग करते हो, ऑल ओवर इंडिया में हो सकता है कि बहुत जगह के कैंडिडेट होंगे, अलग-अलग राज्यों से बिलोंग करते होंगे, उसके लिए कोई भी दिक्कत नहीं है। आपको केवल यहाँ पे बता दें कि आपको जो आना है वो आना है मथुरा डिस्ट्रिक्ट, आप सभी को पता होगा मथुरा वृंदावन, आप सभी में से बहुत सारे लड़के जानते होंगे मथुरा वृंदावन, जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है। मथुरा वृंदावन आपको सिर्फ आना है। अब आने के लिए आप ट्रेन से, बस से कैसे भी आ जाएं। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप बस से आते हैं, बाई बस आते हैं, तो बस स्टैंड आप सभी को आ जाना है। और बस स्टैंड आने के बाद आपको अभी एक कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, आपको उस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल कर देना है, वहीं से आपको ले लेके आया जाएगा। कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी, ऐसा नहीं है कि आपको ढूंढनी पड़ेगी जगह, कोई असुविधा जैसी कोई चीज नहीं होगी। इसके अलावा अगर आप आते हैं ट्रेन से, तो आप सभी को पता ही है कि मथुरा में यहाँ पे जंक्शन है, और जंक्शन पे जैसे ही आप पहुंचते हैं, जंक्शन पे, रेलवे जंक्शन पे पहुंचने के बाद आप वहां पे कॉल कर दें और आप वहीं पे थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा दस बीस मिनट, कोई भी बंदा आपके पास पहुंचेगा और आपको वहां से पिकअप करके अकेडमी तक आपको छोड़ दिया जाएगा। तो बाकी की देखो कोई भी चीज रही, चाहे फिजिकल जो भी रहे, हमारी पूरी जिम्मेदारी है आपकी और आपके फिजिकल की। अच्छे से आपका फिजिकल की तैयारी करवाई जाएगी, सही तरीके से आपको रखा जाएगा। यानी कि अगर आप घर से दूर भी आते हैं तो कोई भी असुविधा आपको नहीं होगी, बहुत आराम से एकदम बहुत अच्छे इन्वायरमेंट में आप रह सकते हैं और आपको हर एक चीज मिलेगी। यानी कि आपको बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आप सभी को मिल रही है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनकी जो रनिंग है, मैं एक चीज और मिस कर गया कि अगर गारंटी बैच में जो भी बच्चा जाएगा, ठीक है, गारंटी बैच में अगर कोई भी बच्चा जाता है।
तो उसके लिए एक कंडीशन है। एक कंडीशन ये है कि कम से कम पंद्रह दिन का समय उस बच्चे को मिलना चाहिए रनिंग के लिए। ऐसा ना हो जैसे कि मान के चलो आप तीन तारीख को आते हैं, एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूं, और छह तारीख को आपका फिजिकल है, तो आपका गारंटी बैच में जो है हम रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। सीधी सी बात यह है, इसलिए नहीं कर सकते कि तीन दिन में ऐसा कोई मंत्र मार के आपकी रनिंग पूरी नहीं करवाई जा सकती। तो कम से कम हमें गारंटी बैच में आपको अगर रजिस्ट्रेशन करवाना है तो पंद्रह दिन का समय होना चाहिए। अगर पंद्रह दिन का समय नहीं है तो आपको नॉन गारंटी बैच में ही एडमिशन मिलेगा, गारंटी बैच में आपका एडमिशन नहीं हो सकता। तो ये चीज भी आपको क्लियर रखनी है। अब आपको कॉन्टैक्ट के लिए आपको बता दिया कि पहले पहुंचना कहाँ है। अगर आप यहाँ पे पहुंचते हैं तो आपको कॉल कर देनी है, और कॉल करने के लिए आपको नंबर मैं दे रहा हूं। तो ये जो आपको नंबर स्क्रीन पे दिख रहा है आप इसे नोट कर लें। आपको इस नंबर पे चाहे इससे रिलेटेड अगर कोई डाउट है, क्वेरी है, फिजिकल के बारे में कुछ भी जानना है, आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, seven zero double eight seven nine four zero one six. ठीक है, आप इस नंबर पे कॉल करेंगे तो आपको पूरी इंफॉर्मेशन दे दी जाएगी, जो भी आपकी हेल्प रहेगी वो आपकी कर दी जाएगी। और जब भी आप यहाँ पे मथुरा में आएंगे, फिर से बता रहा हूँ, मथुरा आप सभी को पता होगा, बहुत सारे लड़के जानते होंगे, बहुत ही इजीली आ सकते हैं। और मथुरा का नाम सभी ने लगभग सुना होगा। मथुरा यूपी में आपको आना है, बाया बस बाया ट्रेन कैसे भी आप आ सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शन है आने के, तो परिवहन की कोई समस्या नहीं है। आप इस नंबर पे कॉल कर देंगे seven zero double eight seven nine four zero one six. तो इस पे आप कॉल करेंगे तो आपको बस स्टैंड या रेलवे स्टेशन जहां पे भी आप आते हैं वहां से आपको पिकअप कर लिया जाएगा और अकेडमी तक आपको छोड़ दिया जाएगा। आप मेल हैं फीमेल हैं, आपको कोई भी दिक्कत रहने खाने पीने की कुछ भी नहीं होने वाली, तो आप बेफिक्र होके आ सकते हैं। अगर आपके पेरेंट्स को कोई दिक्कत है, अगर आप वो बात करना चाहें या यहाँ पे विजिट करना चाहें, साथ में आना चाहें, आ सकते हैं। और तसल्ली पूर्वक जब आपको लगे कि हाँ हम अपने बच्चे को यहाँ पे छोड़ के जा सकते हैं फिजिकल की तैयारी करने के लिए, तो आप छोड़ के जाएं, अन्यथा कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आप सभी के पास एक अच्छा अवसर है, क्योंकि इस बार आपकी फाइनल में मेरिट कम जाने के चांस इसलिए हैं क्योंकि फिजिकल बहुत जल्दी करवाया जा रहा है। तो ये आपके पास मौका है कि अभी आपको समय मिल रहा है तो आप इस समय का यूटिलाइज करें और अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। उम्मीद कर रहा हूं कि हर एक चीज इस वीडियो में आप सभी को स्पष्ट हो गई होगी कि फिजिकल का प्रोसेस क्या है, फीस कितनी है, कैसे आपको रहना है, दौड़ वगैरह, वो सारी चीजें हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। क्योंकि मुझे कोई एक दिन का एक्सपीरियंस नहीं है कि मैंने किसी फिजिकल की तैयारी की हो। मैं खुद सेलेक्टेड बंदा हूं, SSC GD में भी, यूपी पुलिस में भी, और आप सभी को पता है इतनी ट्रेनिंग की है, सात आठ महीने अकेडमी में गुजारे हैं, तो मुझे अच्छे से पता है कि कैसे खाना पीना दौड़ वगैरह कैसे करनी है, जिससे कि बच्चे का रूटीन अच्छा बने और जल्दी से जल्दी वो कवर कर पाए। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपको अगर कोई डाउट क्वेरी है तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट।